सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल youtube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
सच्चियां जोतां वाली माता ते जयकारा शेरां वाली जी दा।
माता तेरी सदा ही जय। बोल सच्चे दरबार की जय।
वास-, वासंतिक नवरात्रों की इस परम पावन प्रातः के प्रातःकालीन संध्या में आप सभी श्रद्धालु भक्तों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से भक्तों ने अपने घरों में शाखारोपण किया है, कलश स्थापित किया है और अखंड दीप प्रज्वलित करके अपनी आराधना को भक्तजन अग्रसर कर रहे हैं। आज अष्टमी ग्यारह बज के बयालीस मिनट तक है, तत्पश्चात नवमी है, इसलिए आज नवमी को ही इस यज्ञ की पूर्णाहुति होगी। एक बजे यज्ञ की पूर्णाहुति होगी और इस पूर्णाहुति के लिए आप सभी भक्तजन सादर आमंत्रित हैं। प्रथम नवरात्र से एक कन्या, दूसरे में दो कन्या, इस प्रकार कन्याओं का पूजन करते हुए आप सभी भक्तजन अपनी जो आराधना को अग्रसर कर रहे हैं। आज नौ कन्याओं का पूजन होगा और सभी जो एक दो तीन सब नवरात्रों की कन्या मिलाकर पैंतालीस कन्याओं का पूजन किया जाता है। पूजा के उपरांत कन्या पूजन होगा और उनके माता पिताओं से ये प्रार्थना है कि वो बाहर अपनी कन्याओं का जो उनकी प्रतीक्षा करें। आज अष्टमी के दिन आज भक्तजन महागौरी माता जी की आराधना कर रहे हैं। जिस प्रकार नाम से प्रसिद्ध है, इनका वर्ण अति गौर है और इसकी उपमा कुंद के पुष्प से, शंख से की जाती है। इनके सभी वस्त्र भी श्वेत हैं, इनके आभूषण भी श्वेत हैं। अष्ट वर्षात भवेत गौरी और इनकी जो आयु है वो आठ वर्ष की है। इन्होंने अपने पार्वती रूप में शंकर जी को प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी और ये संकल्प लिया था कि वरहूं शंभु ना तो ना तो रहूं कुमारी, जन्म कोटि लगी रगर हमारी, वरहूं शंभु ना तो रहूं कुमारी। ये जन्म से कोटों करोड़ों जन्म से हमारी ये लगन लगी हुई है कि यदि हम वर्ण करेंगी तो भगवान शंभु का करेंगी, नहीं तो ना करूंगी। और इस प्रकार तपस्या करते करते उनका जो वर्ण था वो श्याम हो गया, काला रंग हो गया। और जब शंकर जी ने गंगा में इनके शरीर को धोया तो इनका गौर वर्ण हुआ, तभी से ये महागौरी कहलाई। आज के दिन भक्तजन इनकी आराधना करके अपने सभी जो कलशों को धो देते हैं।
और क्योंकि ग्यारह बयालीस के बाद नवमी है, इसलिए हम नवमी माता सिद्धिदात्री का भी ध्यान कर रहे हैं। ये भक्तों को सभी प्रकार की सिद्धियां प्रदान करने वाली हैं। भगवान शंकर जी ने देवी भागवत में ऐसा है कि अपने सभी कार्यों को सिद्ध करने के लिए, सिद्धि प्राप्त करने के लिए इन्हीं की आराधना की थी और इन्हीं के आशीर्वाद से इनका जो शरीर था वो अर्धनारीश्वर हुआ। भक्तगण सभी सिद्धियां प्राप्त करके अपनी आराधना को अग्रसर करते हैं। देवी भागवत भी बताते हैं कि नवरात्रों में ही आराधना करके भगवान विष्णु जी ने मधु दैत्य का वध किया था, भगवान शंकर जी ने त्रिपुर दैत्य का वध किया था और इंद्र भगवान ने वृत्रासुर का वध किया था। श्री रामचंद्र जी ने भी सीता को प्राप्त करने के लिए आपने कल सुना कि इन्हीं नवरात्रों में दुर्गा माता की आराधना की थी और माता जी के आशीर्वाद से, प्रेरणा से उन्होंने सेतु बांध करके रावण का वध किया था। आप देखते हैं देवी भागवत में कि सुशील नाम ब्राह्मण ने भी, जो अत्यंत निर्धन था और दो वक्त समय कर जो काम करके भी लोगों का, वो अपने कुटुंब को एक समय भर पेट भोजन नहीं दे पाता था। तभी एक विद्वान ब्राह्मण के उपदेश से उन्होंने नवरात्र व्रत किया और अष्टमी की मध्य रात्रि को माता जी उनको दर्शन दिया, जिससे वो कृतार्थ हो गए। राजा जन्मेजय जो सदैव दुखी रहते थे, उनके पिता जी को स्वर्गति प्राप्त नहीं हुई थी और व्यास जी ने उनको दुर्गा माता की आराधना करने का जो संकल्प बताया था। विशेष करके नवरात्र में दुर्गा यज्ञ तथा श्रीमद् देवी भागवत कथा का श्रवण करने के लिए बताया था। जब उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने देखा था कि असंख्य ब्राह्मण को जब उन्होंने भोजन कराया, सुवासिनी स्त्रियों को, कन्याओं को, ब्रह्मचारी दीनों को जब दिल खोल करके धन बांटा, उनकी इच्छा अनुसार उनको भोजन इत्यादि दिया, तो उसी समय नारद जी वहां पर अपनी वीणा द्वारा गायन करते पधारे थे, जिनका उन्होंने आदर सम्मान किया था और कहा था कि महाराज, आपकी कृपा से मैं सनाथ हो गया हूँ, मेरे योग्य जो कार्य बताइए। उस समय नारद जी बताया था कि आपने जो ये दुर्गा यज्ञ किया है नवरात्रों में, देवी भागवत कथा का श्रवण किया है, इसके फलस्वरूप आपके पिताजी को स्वर्गति प्राप्ति हुई है। मैंने देखा है कि वो उत्तम विमान में वो बैठे हुए थे और अप्सरों द्वारा था देवताओं द्वारा स्तुत होते हुए माता जी के परम धाम मणिद्वीप को गए थे। निश्चय रूप से आपकी इस भक्ति से आपके पिताजी का उद्धार हो गया है। और शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि पुण्य नाम नरकाय तारते सा पुत्रा, जो पुण्य नाम नरक से अपने पिता का उद्धार कर देता है उसी को पुत्र की सार्थकता प्राप्त होती है। उस समय राजा जनमेजय जी ने व्यास जी को प्रणाम किया था और कहा था कि महाराज, आपकी कृपा से मैं सनाथ हो गया हूँ, कृतार्थ हो गया हूँ, मैं प्रणाम के सिवा आपको क्या दे सकता हूँ। उसमें आशी अपने आशीर्वचनों में व्यास जी ने कहा था कि आगे आने वाले समय में भी आप दुर्गा यज्ञ करो, नवरात्रों में श्रीमद् देवी भागवत कथा का श्रवण करो, इससे आप अनायास ही संसार बंधन से मुक्त हो जाएंगे, क्योंकि ये देवी भागवत शिव पुराण तथा विष्णु पुराण इसकी क्षमता नहीं कर सकते हैं। जिसमें स्वयं मूल प्रकृति का परिमाण हुआ है, उसके समान दूसरा पुराण कौन है।
और इस प्रकार राजा आगे आने वाले समय में भी व्यास जी को आज्ञा को शिरोधार्य करते हुए अम्बा यज्ञ करते रहे और शिव देवी भागवत का उन्होंने श्रवण किया, पाठ किया, जिससे वो संसार बंधन से मुक्त हो गए। आप सभी सौभाग्यशाली पुण्यकर्मी हैं जिनको आज बासंत व्रतों के समापन दिवस पर महाराज के चरणों में बैठ करके माँ महागौरी तथा सिद्धिदात्री का ध्यान करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। भक्तजन आज के दिन नवार्ण मंत्र का जाप करते हैं, गायत्री मंत्र का जाप करते हैं, शिव देवी भागवत कथा का श्रवण करते हैं और ये शक्ति के साथ शक्तिधर की उपासना के भी दिन है। अखंड ब्रह्मांड नायक श्री राम जी ने भी आज ही चैत्र नवमी के मध्यान्ह व्यापिनी को जो जन्म ग्रहण किया था और इनके मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी के जो उपदेश हैं, इनके जो आचरण हैं, उनसे हमें शिक्षा लेनी चाहिए। ये आदर्श भाई, आदर्श पति इत्यादि जो ये केवल भारतवर्ष के ही नायक नहीं है, अखंड ब्रह्मांड नायक हैं। इनकी आराधना से हमें इनके जो आदर्शों से ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। आज दुर्गा नवमी के व्रत के साथ रामनवमी का व्रत भी जो दोनों हो जाएंगे।
सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल youtube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।